हाई गाईज, वेल्कम बैक टो मैं चानल, सो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शाय करने वाली हूँ एफ़ॉजबल हाइलाइटर्स, तो हाइलाइटर्स किसको पसंद नहीं होता, अपनी स्किन पे ग्लो किसे पसंद नहीं होता तो यह जो हाइलाइटर्स हैं यह बिल्कूल थ्वीडिग रुपिस से स्टार्ट्डड हैंगे, और यह 500 तक के हाइलाइटर्स मेरे पास हैं तो hopefully आपको यह जो वीडियो है वो बहुत ज़दा यूसफुल लगेगा और आपके बहुत ज़दा काम आएगा एक बहुतर हाइलाइटर को सिलेक्ट करने में So without further ado, let's get started! So guys, मैं यहाँ पर स्टार्ट करूंगी सबसे लो बजट से तो सबसे जो कम बजट वाला मेपस हाइलाइटर है वो है यह है यह है शिमर डस्ट यह मैंने लोकल मार्केट से 25 रुपीस का बाय किया था तो यह गलो बहुत अच्छा देता है शाइन बहुत अच्छा देता है आप यह मुझे काफी जदा पसंद है शाइसा ऐसा इस एप्लाइटर भी लगा लेती हूँ यह बहुत अच्छा एफेक्ट देता है तो यह है जो सबसे कम बजट का हाइलाइटर है सेकंड जो हाइलाइटर है यह है यह है सेफर का हाइलाइटर इसमें आपको आपको कॉंट्र, प mitts रटायर पांज हम दमने लिखी होग अपूट इस अपड़ ए फे tips करें दोछ राइट को अपनी हमाहाद अप्रहा दोना हमई रही तो यूद्न ओड आपको थाएज तो जो थोड़ा हाई फ्राइस टा फैस यही था भाववावज हमाहाद on मतलब कि ठीक है बहुत अच्छा नहीं है तो बहुत बुरा भी नहीं है अगर आपको एक एफोर्डबल रेंज में इस तरीके का पैलेट चेहिए तो आप इसे बाई कर सकते हैं और यह है सेकंड हाइलाइटर मैं जिसकी भी लिंक होगी लाइक इसकी लिंक है में होगी तो मैं मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और इसका भी अगर आप चाहेंगे तो मैं दे दूंगी इससे कुछ मिलता जुलता मुझे देखेगा तो जो इससे उपर का जो मेरे पास हाइलाइटर है वो है यह इस हैलरी रॉड़ा क्रीम हाइलाइटर अब देखेगे गर्मी की वज़े से कितना ज्यादा यूनों बहुत ही ज्यादा मैल्टी टाइप का हो रहा है आप यह कर सकते हैं कि इसको फ्रिज में रख सकते हैं और हाँ एक चीज और कि विंटर्स के लिए हर स्किन टाइप के लिए बेस्ट है लेकिन अगर आप और पीस जो मैंने अमेजूँ से बाए किया था अगर डॉय skyn वाले है तो आप इसे जरूर बाए कर सकते हैं और अगर आप औली स्किन वाले है तो विंटर्स केसे सकते हैं रेस्ट आप दा टाइम आप इसे फ्रीज करके रख सकते हैं तो यह है थर्ड हाइलाइटर तो गैस मैंने आपको थ्री हाइलाइटर अल्रेडी दिखा चुकी हूँ और जो नेक्स्ट हाइलाइटर है मेरे पास एफॉर्डेबल रिंच में वो है यह यह है ग्लाम ग्लो लिक्विड हाइलाइटर और मालियो यह मालियो का है मालियो की तरफ से तो यह भी मैंने एमेजॉन से बाई किया था और यह बिल्कुल गोल्डन वाला लोग देता है आपको और यह liquid highlighter है तो यह भी मैं आपको बोलूगी कि विंटर्स के लिए थोड़ा ज्यादा अच्छा है यह according to weather आप इसे अपलाए कर सकते हो और अगर आपको यह लेना है आप इसका rose gold shade लीजेगा क्योंकि इसका जो golden shade है वो बहुत ही ज्यादा चटाक वाला golden है तो में भी आपको अच्छा ना लगे और फैर स्किन में बहुत ज्यादा दिखे तो आप रोस गोल्ड शेट ले जिएगा जो अर्मोस सब में ही चल जाता है तो इस तरीके से आप पीछे अपलाई करके और यहां पर इस तरीके से डवड़ करके आप अपलाई कर सकते हैं तो यह है वन फिफ्टी रुपीज का मैंने बाई के ता बहुत अच्छा है रिकमेंटेड है बिल्कुल हाई ब्रेंड की तरह यह हाई लाइट काम करता है आप चाहें तो इसे अपने बेस या फिर आप इसे पहले आपने फेस पर अपलाई करने दें इसके बाद आपकोई लिक्विट फांडेशन अपलाई करें तो आपकी स्किन बहुत ज़ता ड्यूवी लगगी आपका मेकप बहुत ज़दा होगा क्योंकि अभी करबच आने वाला है दिवाली आने वाला है हर क बहुत सारे शेद्स मिल जाते हैं अलग अलग हाइलाइटर की ब्रिक हाइलाइटर है और यह 200 रुपीज का आपको मिल जाएगा अमाजन में कभी-कभी जादा ओफ रहता है तो 180 कुछ में भी आपको अविलेबल हो जाता है उपर के शेद्स है वह बहुत प्यारे तरीकी से अट्रीक हाइलाइटर की रूप में काम करते हैं और यह जो नीचे के तीन शेड है इसे आप अपके ब्लश यूज कर सकते हो और किसी को पिंकिश हाइलाइटर भी पसंद होता तो वह भी आप कर सकते हो यह वाला शेड हाइलाइटर के लिए बहुत ज़दा प्यारा है और आप किसी भी skin type के हो तो ये highlighter आपके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें आपको सारे shapes मिल जाते हैं ये 220 रुपीस का मैंने market से भाई किया था मतलब अपने local market से भाई किया था बट ये Amazon में भी है आपको अच्छे खाजे प्राइस में अविलिबल हो जाता है तो ये भी recommended अगर आप बजट में अच्छा highlighter चाहते है तो ये भी आप ले सकते हैं इसके बाग जो थोड़ा सा उपर आकर लेकिन इससे ज्यादा quantity आपको कोई highlighter ने देख सकता वो है ये एडियस का highlighter palette ये इसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है ये एक्चली कोई सा ब्रैंड बहुत हाइं ब्रैंड मुझे विल्कुल याद नी आ रहा है उसका ड्यूप है ये तो मैं आपको नाम मैंशन कर दूंगी स्क्रीन पर उसका ये ड्यूप मैंने लोकल मार्केट में देखा था एं पिंकेश है और थोड़ा सा गोल्डन टेच वाला शेड और ये चारो ही बहुत जादा अच्छे है मैं आपको बताती हूं इस तरीके से मैं आपको फिंगर में लेकर बताती हूं ये बहुत अच्छे है मैंने लोकल मार्केट से बाई किया तो उसके बाद मैंने ऑनलान ये मैंने लोकल मार्केट से बाई किया था क्वैलिटी बहुत ऑसम है और आप चाहे तो आप अपने लोकल मार्केट में कोई ऐसे मेकप स्टोर जहां पर होलसेल रेट में मिलते होंगे वहां पर आप चेक कर सकते हो में भी वहां पर ये अविलिबल हो क्योंकि ATS के मोस्ली अपने लोकल मार्केट में बहुत सारी ऐसी चीज़े मिल जाती है जो आपको ओलाइन अविलेबल नहीं होता है तो आप ये ले सकते हो गाईस ये मेरे जब मैंने यूटूब चैनल स्टार्ट किया था तब से मेरे पास जो अभी भी मैं इसे यूजी कर रही हूं और इतना ज्यादा ये ग्लो देता है इतनी प्यारी स्किन दिखाता है आप खुद भी देख सकते हो कितना ज्यादा शाहिन कर रहा है तो ये बहुत अच्छा है गाईस मेरे दरव से तैन और ये सिर्फ 250 रूपीज का वाई किया था मैंने लोकल मार्केट से ये एक हाईलाइटर जो आपको बहुत आफॉर्डबल रेंज में ओलाइन भी अविलेबल हो जाता है और बहुत अच्छा है मर्स् रिकामेरे राइटर है ये जो है ये बाई किया था अर मेरा जो शेडे ये है इस सिल्वर पिंक ये फैर सकिन वालो के लिए है अगर आप तो ये शेड आपके लिए बहुत ज़दा सही है लेकिन अगर आप मेडियम स्किन टोन के हैं या फिर वीटेश स्किन टोन के हैं तो आप इसमें जो गोल्डन पिंक आता है न वह वाला शेड लीजिए वह बहुत अच्छा रहेगा इस हाइलाइटर की एक ये खासियत है कि आप इसे as a makeup base अपलाई करो आप इसे अपने foundation में मिक्स करके अपलाई कर लीजिए अपको जैसे यूज करना आप इसे यूज कर सकते हो यह बहुत जाद अच्छा इसका मैंने separate video भी आप लोगों के साथ में शेयर किया हुआ है तो यह यह बहुत जाद गाओ जाद मुझे पसंद अच्छा इसे बहुत जादा मुझे पसंद इसे यहालाई sellers जितने पी लिक्वीड और क्रीम हाइलाइटर होते हैं वो जो नर्मली जो जो ड्राइस कृषिन वाले होते हुआ हुआ हुँ लेकिन विंटर सीजर में तो हर इसकिन और अगर आप इसमें से कोई भी लिक्विड हाइलाइटर पसंद कर रहे हैं या फिर आप स्विस्ज ब्यूटी का है बसंद कर रहे हैं तो आप अपनी फाउंडेशन में मिक्स करें जैसे यह वाला जो शेड है यह मेरा सिल्वर पिंक है तो मैं नॉमली किया करती हूं जो थोड़ी से डाक शेड वाले जो मेरे पास फाउंडेशन में इसको मिक्स कर लेती हूं और पहुत ही प्यारा वाला ग्लू आता है या फिर अपनी नॉमल डेली क्रीम के साथ में यूज कर अप्लाय करो बहुत ही जुई सा लोक आएगा अपके फेस में आप ज़ए ज़ए प्लाय कर लीजे देन उसके बाद में आप नॉमल कॉंपक्ट पावड़े यूज कर लीजे उससे भी बहुत अच्छा लोक आता है तो इसलि तो उस ताइम पे 50% एंप चल रह था कि मैने इसे बाई किया मुझे टू नार्ड़े का मिला था या फिर फिर फॉर्ट्य नार्ड़े का ऐसी कुछ सम्तिंग था मुझे बिलकुल अच्छ से याद नहीं और अब तो शायद में पस रिकॉर्ड भी नहीं होगा उसका लेकिन जो शेड है यह है Precious Petal और बहुत ज़्यादा अच्छा मतलब आप किसी भी occasion में इसे लगा सकते हो यह आपको निराश नहीं करेगा बहुत सुंदर वाला glow देगा यह देखे इसे बहुत सुंदर मैंने इसे अभी apply up किया हुआ है आप देख सकते है अभी तुम्हें करी नहीं सकते है इतनी sweating हो रही है सब चिपक जाएगा मेरे फेस पर तो यह वाला जो हाइलाइटर यह अभी मस्ट रिकमेंड है अगर आप अपनी वेडिंग के लिए ले रहे होना कि आपके पास एक highlighter होना चाहिए तो यह मेरी तरफ से suggested है मतलब अगर आप natural glow पसंद करते हो तो यह बहुत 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 ज़्या अच्छा highlighter है इसे आप ले सकते हो यह 300-400 के बीच में आ जाना चाहिए अगर discount चल रहे है तो otherwise 400 के उपर आपको मिलेगा online और online ही यह प् इसका शायद एक शेयर आता है लिकिन थोड़ा सा डार होता है तो यह जो है यह बिलकुल golden color वाला जो highlighter होता है वैसा वाला highlighter है मैं आपको कहां लगा कर दिखाऊ हो सब एक सा हो जाएगा यहाँ पर देखे यह बहुत natural finish देता है और ब्राइड ब्राइड्स के रहे बिलकुल बहुत अच्छा है यह मैंने Amazon से कुछ परसेंट आफ में लिया था तो यह 350 सम्तिं कुछ में मिला मुझे लेकिन यह थोड़ा सा कॉसली है 500 के अबव है लेकिन अगर आपको offer प्राइस में मिलता है तो आप जल्दी से ले लेजएगा विकोंसी बहुत अच्छा है और अगर साल चलने वाला और इसमें ऐसी कोई expiry date भी mention नहीं होती है तो आप इसे apply कर सकते हैं जब तक आपको इसे apply करना है तो यह इसकी बहुत अच्छी चीज है तो hopefully guys आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा so अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो मेरी वीडियो को लाइक कर क्योंकि आप लोगों का एक like ना बहुत appreciate करता है मतलब ऐसा लगता है कि हाँ चलो likes आ रहे है ना तो हमें और इस तरीके की चीजे शेर करने चाहिए इस तरीके की वीडियो शेर करने चाहिए और हाँ चैनल को subscribe कर दिजेगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो so bye guys stay home stay safe यह जड़ा आप मिज डेवा है झाउ झाल सकते हैं यह घूबिफ नहीं किया तक तक तरीके की वीडि़ो गला रहे हैं और शेंगए प्र में हाँ झाल रहे हैं तक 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 पियाए है पनूबगाफ पbahnाशना करहें चाहिए धड़ावावावावावावावावावावावा